हाय फ्रेंड्स, एक सीक्रेट मसाले के साथ शादियों में मिलने वाली पत्ता गोभी की बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं अपने क्वांटिटी के हिसाब से पत्ता गोभी को ले ली हूँ और इसे इस तरह से पतला पतला करके काट ली हूँ। अब इसे हम अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लेंगे। तो चलिए इसे पानी से साफ़ करके आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। पत्ता गोभी के अलावा हम यहाँ पे लिए हैं फ़िश की हेड। यहाँ पे फ़िश की हेड को नमक और हल्दी से हम फ्राई कर लिए हैं। उसके बाद इसे टुकड़ों में काट लिए हैं और ये जो हेड जिसमें हम फ्राई किए थे उसी ऑयल में हम आगे का प्रोसेस भी करेंगे। तो थोड़ा सा ऑयल यहाँ पे और भी ऐड कर दिए। ऑयल को गर्म करके इसमें हम ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कटा हुआ आलू। तो आलू को हम यहाँ पे सबसे पहले गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करने के बाद सारे आलू को हम अब निकाल लेंगे। यहाँ पे आलू अब हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। तो एक एक करके सारे आलू को हम इसमें से निकाल लेंगे और इसी ऑयल में आगे का प्रोसेस भी करेंगे। तो अब इसमें हम एक हरी मिर्च, एक तेज़पत्ता, थोड़ा सा जीरा और एक चम्मच ग्रेटेड अदरक ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसे हम चला लेंगे। उसके बाद ये जो पत्ता गोभी है उसे हम इसमें ऐड करके अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो सारे पत्ता गोभी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इसमें एक सीक्रेट मसाला भी ऐड करेंगे ताकि ये जो पत्ता गोभी का रेसिपी है और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाए। तो पत्ता गोभी को पहले हम इस तरह से तेल में कुछ मिनट फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के समय ही इसमें से बहुत सारा पानी निकलेगा, तो पानी का यूज़ पहले ना करें। अच्छी तरह से गैस का फ्लेम हाई में रख के इसे फ्राई कर ले। आप देख सकते हैं पत्ता गोभी क्वांटिटी में कितना ज़्यादा था, ये फ्राई करते वक्त थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है। तो अब इसमें स्वाद अनुसार हम नमक भी ऐड कर देंगे ताकि इसमें से जो पानी है वो अच्छी तरह से और भी जल्दी से निकल आए और पत्ता गोभी हमारा फ्राई करते वक्त ही अच्छी तरह से बॉयल हो जाए। तो यहाँ पे कुछ मिनट इस तरह से फ्राई करते वक्त जब पानी हमारा ड्राई हो जाए तब इसमें हम ऐड कर देंगे मसाला। तो मसाला में हम सबसे पहले हल्दी पाउडर आधा छोटे चम्मच और आधा छोटे चम्मच Kashmiri red chilli powder add कर देंगे और फिर फ्राई किया हुआ जो आलू हम लोग रखे थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे कुछ मिनट फिर से गैस का फ्लेम मीडियम में रख के फ्राई करेंगे और इसे कवर कर देंगे। तो जब तक ये हो रहा है, आइए जो सीक्रेट मसाला का बात कर रहे हैं वो हम बना लें। तो यहाँ पे एक चम्मच धनिया और एक चम्मच सौंफ हम लिए हैं, इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो यही है इसका सीक्रेट मसाला।
इसे रोस्ट करके हम इसका एक पाउडर बना लेंगे और बाद में इसे बंदा गोभी पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मसाला हमारा रेडी हो गया है। तो पत्ता गोभी को भी चेक कर लेते हैं कि क्या इसमें है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल ये ड्राई हो गया है। अब इस समय हम जो फ़िश का हेड बना के रखे थे वो ऐड कर देंगे। साथ में पत्ता गोभी थोड़ा सा और बॉयल होगा तो इसलिए एक कप पानी फिर से इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके कवर करके कुछ मिनट इसे रख देंगे। तो यहाँ पे कवर करने से पहले ऐड करेंगे चीनी। ये जो सब्ज़ी है थोड़ा सा मीठा ही अच्छा लगता है, शादियों में जैसे मिलता है वो थोड़ा सा मीठा थोड़ा सा नमकीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस तरह से एक बार पत्ता गोभी को बनाएं, बच्चे बड़े सभी मांग के खाएंगे। तो चलिए इसे अब हम कवर कर देते हैं। गैस का फ्लेम लो में रख के इसे कवर करके 10 से 15 मिनट इसे हम पका लेंगे ताकि अच्छी तरह से आलू पत्ता गोभी सब बॉयल हो जाए। और जब 10-15 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो पत्ता गोभी में पानी ऐड किए थे वो ड्राई हो गया है। अब इस समय हम जो मसाला रेडी करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे और मसाले के साथ ही हम ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो बस ये दोनों ऐड करके हम इसे मिक्स कर देंगे। तो मसाला, ये जो सीक्रेट मसाला था वो ऐड करने के बाद गरम मसाला चुटकी भर ऐड कर दिए हैं। अब इसे अच्छी तरह से हम कुछ मिनट फ्राई करेंगे जब तक कि न ये ड्राई हो जाए अच्छी तरह से। तब जब मसाला से तेल छोड़ने लगे तब गैस ऑफ करके इसे गर्मा गर्म रोटी या राइस के साथ सर्व कर ले। सो फ्रेंड, आशा करती हूँ आज का ये पत्ता गोभी का रेसिपी आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाए। तो फिर मिलता है एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.